हेलो दोस्तों, welcome to accounting seekho। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि यह Sole Proprietorship की क्या मीनिंग होती है, इसका क्या अर्थ होता है। The word sole which means single and the word proprietorship which means ownership. The legal business activities which is owned and controlled by an individual is called sole proprietorship. यह Sole Proprietorship दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, जिसमें सोल का हिंदी में मतलब होता है अकेला और प्रोप्राइटरशिप का मतलब है ओनरशिप या अधिकार। तो इस तरह एक ऐसी लीगल बिजनेस एक्टिविटीज़ जो एक इंडिविजुअल पर्सन मीन्स अकेला एक व्यक्ति उसे करता है, उसे कंट्रोल करता है, तो वह Sole Proprietorship बिजनेस कहलाता है। यह एक अकेला व्यक्ति ही वह बिजनेस की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करता है, यही सबका अकेला अधिकारी होता है। अगर बिजनेस में प्रॉफिट होता है तो वह इस अकेले व्यक्ति का ही होगा, और अगर किसी सिचुएशन में लॉस होता है तो उस लॉस की जिम्मेदारी भी इसी अकेले व्यक्ति को ही उठानी पड़ेगी, उसका नुकसान इसे ही सहना पड़ेगा। तो यही Sole Proprietorship बिजनेस कहलाता है, जिसमें अकेला व्यक्ति ही सारी चीज़ों को मैनेज करता है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए। A sole proprietorship is among the simplest forms of business organization, which is why it has no registration formalities. It is also known as sole trader. यह Sole Proprietorship बिजनेस जो होता है, यह business organisation का सबसे छोटा और एक आसान फॉर्म है, इसका रूप है, जिसे कोई भी व्यक्ति कर सकता है। इसमें कोई भी रजिस्ट्रेशन फॉर्मेलिटीज़ या लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह बिना लाइसेंस के, बिना किसी भी तरह की कागजी कार्रवाई के यह बिजनेस शुरू किया जा सकता है, जो कि बहुत ही आसान है। तो यह Sole Proprietorship बिजनेस जो करता है उसे हम सोल ट्रेडर के नाम से भी जानते हैं। तो यह तो हो गई इसकी मीनिंग। अब आइए इसकी एक दो डिफिनीशन देख लेते हैं ताकि आप एग्जाम में इसे लिख सकें। तो इसकी एक डिफिनीशन यह है, the sole proprietorship is the form of business ownership which is owned and controlled by single individual. यह डिफिनीशन दी गई है अकॉर्डिंग टू बी ओ व्हीलर। इस तरह की जब भी आप कोई डेफिनेशन लिखें जिसे कोई ऑथर लिखे हुए हैं तो उसके नीचे उन ऑथर का नाम ज़रूर लिखें। इसका मतलब है Sole Proprietorship बिजनेस की वह फॉर्म है जिसका मैनेजर और मालिक एक ही होता है, वही उस बिजनेस को कंट्रोल करता है। मीन्स एक ही इंडिविजुअल के पास उसका कंट्रोल होता है और वही सारे ऑपरेशंस को देखता है, उसे मैनेज करता है और वही उसका रिस्पॉन्सिबल होता है।
इसकी दूसरी डेफिनेशन है sole proprietorship is a type of business unit where one person is solely responsible for providing the capital, for bearing the risk of the enterprise and for the management of the business. यह डिफिनीशन दी गई है जे एल हैंसन के द्वारा। दोस्तों, सारी डिफिनीशन का मतलब एक ही होता है, मतलब जो भी डिफिनीशन अलग-अलग ऑथर देते हैं उन सबका जो मेन पॉइंट होता है, जो मेन मुद्दा होता है, वह एक ही होता है। बस सबके अर्थ जो होते हैं वह थोड़े अलग होते हैं, सब थोड़ा अपने अलग-अलग तरीके से वे इस डिफिनीशन को बताते हैं। तो इस डिफिनीशन का मतलब यह है कि Sole Proprietorship इस तरह का बिजनेस होता है जहां पर एक आदमी अकेला ही अपने उस बिजनेस के लिए कैपिटल प्रोवाइड करने और उस बिजनेस के सारे रिस्क को बियर करने, उसे सहने के साथ ही उस बिजनेस के मैनेजमेंट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, जिम्मेदार होता है। अगर उस बिजनेस में प्रॉफिट हुआ तो अच्छी बात है, वह सारा प्रॉफिट उसे ही मिलेगा, पर अगर उसे कोई लॉस होता है तो भी उसे ही उसका नुकसान सहना पड़ता है। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि Sole Proprietorship के क्या features होते हैं, इसकी विशेषता क्या होती है। तो यहाँ पर टोटल टेन features दिए हुए हैं, एक एक करके हम इसको समझेंगे। Sole Proprietorship का सबसे पहला जो features होता है वो है सिंगल ओनरशिप। अब हम जान चुके हैं कि Sole Proprietorship में एक अकेला व्यक्ति ही जो होता है वही सारी चीज़ों को मैनेज करता है। मतलब इस तरह के बिजनेस का जो ओनर होता है वह सिंगल इंडिविजुअल एक व्यक्ति ही होता है, वही कैपिटल, असेट्स और इन सारी चीज़ों को अरेंज करता है और इन पर उसी एक पर्सन की ओनरशिप भी होती है, वही सबका अकेला अधिकारी होता है। तो इस तरह Sole Proprietorship में सिंगल ओनरशिप होती है। इसका दूसरा पॉइंट है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। इस Sole Proprietorship बिजनेस को शुरू करने और इसे बंद करने में किसी भी तरह की लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो इस तरह के बिजनेस करने वाला व्यक्ति है वह जब चाहे अपने Sole Proprietorship बिजनेस को स्टार्ट कर सकता है और जब चाहे वह उसे क्लोज भी कर सकता है। उसे किसी भी तरह के रूल्स, रेगुलेशन या किसी भी तरह की फॉर्मेलिटीज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। तीसरा पॉइंट है इंडिविजुअल रिस्क बियरिंग। अब चूंकि Sole Proprietorship बिजनेस में एक सिंगल पर्सन ही उस बिजनेस को चला रहा होता है तो वही बिजनेस के सारे रिस्क को बियर करता है, उसे सहता है। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो अच्छी बात है, उसे उसका फ़ायदा मिलेगा, पर अगर किसी भी तरह से उसे लॉस हो गया है उसके बिजनेस में तो इसका जो नुकसान होगा वह भी उसे ही सहना पड़ेगा, उसका रिस्क भी उसे ही उठाना पड़ेगा।
इसका चौथा फीचर है वन मैन कंट्रोल। इसका मतलब यह हुआ कि एक ही पर्सन पूरी तरह से उस अपने बिजनेस को चलाता है, उसे कंट्रोल करता है। मैनेजमेंट के भी जितने काम होते हैं वह सारे काम को वही एक पर्सन देखता है। इस तरह से सारे अधिकार और जिम्मेदारियां पूरी तरह से उसी के पास होती हैं, उस बिजनेस के मालिक के पास होती हैं। बिना उसकी परमिशन के कोई भी पर्सन उस बिजनेस एक्टिविटीज़ में इंटरफेयर नहीं कर सकता है। तो इस तरह यह sole proprietorship business one man control होता है, जिसे एक पर्सन कंट्रोल करता है सारी चीज़ों को। नेक्स्ट है अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़। एक सोल प्रोप्राइटर किसी से कोई सामान उधार में खरीदता है तो किसी भी तरह से उसे उसका पेमेंट करना ही पड़ता है। इस तरह जो पर्सन है वह अपने लॉस या कर्ज को चुकाने के लिए अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेच सकता है। इसकी अपने बिजनेस के लिए लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। नेक्स्ट है ऑल प्रॉफिट टू ओनर। अब बिजनेस से जितना भी प्रॉफिट होता है वह सारा प्रॉफिट उसी एक पर्सन का होता है, क्योंकि वही उसका एक मालिक है। तो जब उसको यह पता होता है कि सारा प्रॉफिट जो होगा वह उसी को मिलेगा, तो वह उस प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए, उसे और ज़्यादा करने के लिए ज़्यादा मेहनत भी करता है। वह ज़्यादा मेहनत करता है और चालाकी के साथ काम करता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वह प्रॉफिट कमा सके। नेक्स्ट है less legal formalities. Sole proprietorship business के लिए कोई भी सेपरेट लॉ नहीं बना हुआ है, ना ही इसे शुरू करने में कोई दिक्कत आती है। बस कभी-कभी कुछ फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करना होता है, कुछ ही बिजनेस को बस लाइसेंस की ज़रूरत होती है, या यह भी कह सकते हैं कि उन्हें बस एक रजिस्ट्रेशन कराना होता है, बाकी और किसी तरह की किसी भी पेपर वर्क की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट है स्मॉल साइज़। यह जो Sole Proprietorship बिजनेस होता है यह छोटे लेवल पर ही किया जाता है, क्योंकि सारा पैसा एक ही पर्सन को अरेंज करना होता है। अब चाहे उसे अपने कैपिटल लगानी पड़े या कहीं से लोन लेना पड़े, सारी चीज़ों को वही कंट्रोल करता है। तो इसीलिए यह स्मॉल लेवल पर ही किया जाता है ताकि उसे अच्छे से मैनेज किया जा सके। नेक्स्ट है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट का मतलब होता है बिजनेस की सारी चीज़ों को, सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करना। तो Sole Proprietorship में वही एक पर्सन बिजनेस की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करता है कि फंड्स कहाँ से लेने हैं, सेल्स कैसे करनी है, कस्टमर को कैसे बनाएंगे, उनसे रिलेशन कैसे बिल्ड करना है, यह सारी चीज़ों को वही एक पर्सन मैनेज करता है। नेक्स्ट और लास्ट फीचर है इसका नो सेपरेट लीगल एंटिटी।
जो सोल प्रोप्राइटर है, जो किसी बिजनेस को चला रहा होता है, इसमें कोई सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है। लॉ की नज़र में वह सोल प्रोप्राइटर और उसका बिजनेस एक ही है। उसके बिजनेस में अगर कोई दिक्कत आती है, प्रोडक्ट की कोई कंप्लेन आती है, तो इन सब केसेस में वही सोल प्रोप्राइटर ही इसका जिम्मेदार होगा। Advantages and disadvantages of sole proprietorship. Sole proprietorship business करने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और इसके क्या-क्या नुकसान होते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस के क्या advantages होते हैं, क्या-क्या इसके फ़ायदे होते हैं। तो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस का सबसे पहला एडवांटेज है easy to start and close. Sole proprietorship business को चालू करना और बंद करना बहुत आसान है, क्योंकि इसे शुरू करने और बंद करने में कोई लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। जब चाहे इसे शुरू किया जा सकता है और जब चाहे इसे बंद भी किया जा सकता है, इन केस अगर वह बिज़नेस नहीं चल रहा है तो। तो जब बिज़नेस शुरू हो गया और फिर वह पर्सन चाहे तो उसे सुबह में खोले, शाम को बंद करके घर चला जाए, या फिर दोपहर से खोले और रात में बंद करके कहीं चला जाए, उसे किसी से कोई परमिशन नहीं लेनी होती है। अकेला ही वह मालिक है, उस बिज़नेस को वह जैसे चाहे उसे चला सकता है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस का यह एक फ़ायदा होता है। सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस का दूसरा एडवांटेज है less capital expenses. Sole proprietorship business जो स्टार्ट करता है वह छोटे लेवल पर ही स्टार्ट करता है, इसलिए इसमें कैपिटल एक्सपेंसेस कम ही होते हैं। कैपिटल एक्सपेंसेस ये वो खर्चे होते हैं जो बिजनेस को बढ़ाने के लिए किए जाते हैं। क्योंकि यह बिजनेस छोटा होता है तो इसमें यह खर्चे भी कम ही होते हैं। इसका अगला एडवांटेज है कंप्लीट कंट्रोल। इसमें सोल प्रोप्राइटर जो होता है, यानी जो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस करता है उसे ही हम सोल प्रोप्राइटर कहते हैं। तो यह सोल प्रोप्राइटर जो होता है उसी के हाथ में उस बिजनेस का पूरा कंट्रोल होता है, क्योंकि वही उस बिजनेस को अकेला चला रहा होता है, वही उस बिजनेस का मैनेजर होता है। वह जिस तरीके से चाहे उस तरीके से वह बिजनेस कर सकता है, जैसे चाहे वह वैसे उस बिजनेस में होने वाली एक्टिविटीज़ को मैनेज कर सकता है, क्योंकि सारे राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसी एक पर्सन की ही हैं। बिना इसकी परमिशन के कोई भी दूसरा पर्सन उसके बिजनेस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो सकता है, उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता है। तो इस तरह बिजनेस का जो सारा कंट्रोल होता है वह इसी एक पर्सन के पास होता है। यह भी इसका एक फ़ायदा है। इसका अगला एडवांटेज है।
मोनोपोली ऑन ऑल प्रॉफिट्स, समस्त लाभ पर एकाधिकार, एक ही पर्सन का अधिकार होना। तो Sole Proprietorship बिजनेस में वह सोल प्रोपराइटर ही बिजनेस के सारे लाभ पाने का अधिकारी होता है। बिजनेस से जितना भी प्रॉफिट होगा वह सारा प्रॉफिट उसी एक पर्सन को मिलेगा। तो जब उस पर्सन को पता होता है कि बिजनेस से जो भी प्रॉफिट होगा, जितना भी होगा, वह सारा उसी को मिलेगा, तो वह और मोटिवेशन के साथ उस प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए और ज़्यादा मेहनत करता है। इसका अगला पॉइंट है quick decision making. Sole proprietorship business में जो एक अकेला व्यक्ति होता है वही उस बिजनेस का डिसीजन मेकर होता है, सारे निर्णय वही लेता है। कोई भी दूसरा व्यक्ति उस सोल प्रोपराइटर और उसके डिसीजन में इंटरफेयर नहीं करता है। इसलिए यह सोल ट्रेडर निर्णय भी जल्दी ले पाता है और कब क्या एक्शन लेना है वह भी सही टाइम पर, सही जगह पर और जल्दी ले पाता है, क्योंकि उसे किसी दूसरे से डिस्कस नहीं करना होता है। तो सोल प्रोपराइटर का यह एक एडवांटेज होता है कि उसे डिसीज़न लेने में आसानी होती है, वह जल्दी ले पाता है। अगला पॉइंट है डायरेक्ट मोटिवेशन। अब सबसे बड़ा मोटिवेशन तो यही है कि बिजनेस का सारा प्रॉफिट उस प्रोपराइटर का ही है, कोई और उसे नहीं ले सकता है। तो यही उस प्रोपराइटर के लिए डायरेक्ट मोटिवेशन है जिससे वह ज़्यादा काम करता है और अच्छे से करता है। इसका अगला पॉइंट है direct contact with customers. Sole proprietorship business में एक अकेला ही व्यक्ति होता है तो वह सारे कस्टमर्स से अच्छे से डील करता है, उनसे अच्छे से बात करता है, क्योंकि वह जानता है कि जब कस्टमर उससे और उसके प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड होंगे तो वह बार-बार उसी के यहाँ आएंगे और बिक्री ज़्यादा होगी तो प्रॉफिट भी उसे ज़्यादा होगा और वह सारा प्रॉफिट उसी को मिलेगा। तो इसलिए वह कस्टमर से डायरेक्ट कांटेक्ट बनाए रखता है, उनसे उनके इंटरेस्ट और उनकी डिमांड क्या है, उनकी रुचि किसमें है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से ऑब्जर्व करता है, उनका अध्ययन करता है ताकि वह उन कस्टमर्स को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सके। इसका अगला एडवांटेज है close relationship with employees. Sole proprietorship business क्योंकि छोटा होता है और अगर वह सोल ट्रेडर कुछ अपने एम्प्लॉयज़ को रखा हुआ है, कुछ दो चार एम्प्लॉयज़ हैं जो उसके अंडर काम कर रहे हैं, तो वह अपने सारे एम्प्लॉयज़ को जो उसके साथ काम में लगे हुए हैं उनसे रिलेशन बिल्ड करता है। यह सोल ट्रेडर उन एम्प्लॉयज़ को अच्छे से जान पाता है, उनकी गलतियों, उनके इंटरेस्ट को वह अच्छे से समझ पाता है, तो उसी के हिसाब से वह उनसे डील करता है। यह उनकी गलतियों को दूर भी करता है जिससे वह बिजनेस आगे बढ़ता है।
नेक्स्ट है कीपिंग बिजनेस सीक्रेट्स। दोस्तों, आजकल इतना कंपटीशन है कि इस कंपटीशन के दौर में अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से चलाने के लिए एक बिजनेस के जो सीक्रेट्स होते हैं उन सीक्रेट्स को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है और यह सीक्रेट्स Sole Proprietorship बिजनेस में अच्छे से मेंटेन किए जा सकते हैं, क्योंकि उसका ओनर एक ही होता है, उसी को सारी चीज़ें पता होती हैं, उसे ही सारी चीज़ें डिसाइड करनी होती हैं। तो बिज़नेस कैसा चल रहा है, उसकी सेल कितनी हो रही है, कितना प्रॉफिट हो रहा है, यह सब उसे ही पता होता है और इन सब की रिपोर्ट किसी को शो करने की ज़रूरत उसे नहीं पड़ती है। तो किसी भी तरह की बात को वह अपने तक ही रख सकता है। तो यह भी Sole Proprietorship का एक एडवांटेज होता है। इसका नेक्स्ट और लास्ट एडवांटेज है पर्सनल टच। एक प्रोप्राइटर ही, एक अकेला व्यक्ति ही सारी बिजनेस एक्टिविटीज़ को मैनेज करता है, उसे हैंडल करता है। तो यह काफ़ी आसान हो जाता है कि वह अपने कस्टमर से टच में रहे, उन्हें समय-समय पर अपने प्रोडक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देते रहे। तो इस तरह ग्राहकों से पर्सनल टच मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। इससे भी इस Sole Proprietorship बिजनेस को काफ़ी फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, यह जो टोटल टेन पॉइंट्स हैं या Sole Proprietorship बिजनेस के advantages के बारे में हमें बताते हैं। अब आइए आगे जानते हैं कि इसके Disadvantages क्या-क्या होते हैं, Sole Proprietorship बिजनेस करने के नुकसान क्या-क्या हैं, उनको भी इसी तरह हम पॉइंट्स के थ्रू समझेंगे। तो Sole Proprietorship बिजनेस का सबसे पहला डिसएडवांटेज है limited resources. Sole Proprietorship business में एक ही ओनर होता है तो इसके पास लिमिटेड रिसोर्सेज और कम कैपिटल होती है। और आज के इस कंपटीशन के दौर में जहां पर ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है, पर वह अकेला ओनर है जो बहुत ज़्यादा कैपिटल को कलेक्ट नहीं कर सकता है। तो इस तरह वह अपने बिजनेस को एक लिमिट तक ही एक्सपेंड कर पाएगा, वह अपने उस बिजनेस को बढ़ा नहीं पाता है। तो यह लिमिटेड रिसोर्सेज इसका एक डिसएडवांटेज है। इसका दूसरा पॉइंट है limited growth. Sole Proprietorship business का एक डिसएडवांटेज यह भी है कि इसकी ग्रोथ भी लिमिटेड होती है, बहुत ज़्यादा यह बिजनेस ग्रो नहीं कर पाता है as compare to partnership firm. जैसे partnership बिजनेस में दो चार लोग मिलकर उसे चलाते हैं, उसे शुरू करते हैं, तो जहां अलग-अलग वे कैपिटल लगाते हैं जिससे ज़्यादा कैपिटल इकट्ठा हो जाती है, तो बाकी सारी चीज़ों को वह मिलकर अच्छे से डील करते हैं, एक दूसरे से आइडियाज़ और सजेशन लेकर वह काम करते हैं, तो बिजनेस भी वह तेज़ी से ग्रो करता है। पर यहाँ Sole Proprietorship बिजनेस में वह सोल ट्रेडर ही अकेला व्यक्ति होता है और वह अकेला सारी एक्टिविटीज़ को अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाता है, उस बिजनेस की ग्रोथ एक लिमिट तक ही रह जाती है। तो इसका एक नुकसान यह भी है।
अगला डिसएडवांटेज है लिमिटेड एक्सपर्टीज़। दोस्तों, एक अकेला सोल ट्रेडर ही बिजनेस के सारे फंक्शंस में एक्सपर्ट नहीं हो सकता है, उसका जानकार नहीं हो सकता है। कुछ ही चीज़ों के बारे में उसे अच्छे से जानकारी होती है, उसके अलावा बाकी के कामों को वह ठीक से नहीं कर सकता है। इसमें sales, marketing, finance, warehousing etcetera और भी बहुत सारी चीज़ें शामिल होती है, तो वह इन सारे कामों का एक्सपर्ट नहीं हो सकता है। हो सकता है वह सेल्स में एक्सपर्ट हो, उसका जानकार हो, वह प्रोडक्ट की सेलिंग करना अच्छे से जानता हो, पर उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए उसकी मार्केटिंग और फाइनेंस को भी अच्छे से मेंटेन करना होता है, जो कि काफ़ी ज़रूरी है। तो हो सकता है उसे इन सारी चीज़ों के बारे में कम नॉलेज हो, तो इसलिए यह भी एक इसका डिसएडवांटेज होता है। इसका चौथा डिसएडवांटेज है limited management skills. Sole proprietorship business में एक सोल ट्रेडर बिजनेस का मैनेजमेंट अच्छे तरीके से नहीं कर सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। इन सारी चीज़ों की जिम्मेदारी एक ही पर्सन पर होती है, तो एक अकेला व्यक्ति इन सारी चीज़ों का जानकार नहीं हो सकता है। इन सारी अलग-अलग फील्ड्स के बारे में हो सकता है उसे अच्छे से जानकारी ना हो, तो इसलिए इसमें मैनेजमेंट स्किल्स की भी कमी होती है, जिससे उसके बिजनेस का मैनेजमेंट ठीक से नहीं हो पाता है। तो यह भी इसका एक डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेज में इसका पांचवा पॉइंट है लिमिटेड ट्रेड। इस तरह Sole Proprietorship बिजनेस में जो व्यापार होगा, जो ट्रेड होगा, वह भी एक लिमिटेड स्केल पर ही होगा, छोटा होगा। सोल प्रोप्राइटर बिजनेस बड़े लेवल पर नहीं हो सकता है, क्योंकि सोल ट्रेडर ही यह सब कुछ अकेले मेंटेन नहीं कर पाएगा, उसे मैनेज नहीं कर पाएगा। तो इस तरह इसमें जो ट्रेड किया जाता है वह लिमिटेड स्केल पर ही किया जाता है। इस ट्रेड को और बढ़ा पाना, ब्रॉड कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। इसके डिसएडवांटेज का यह छठा पॉइंट है अनलिमिटेड लायबिलिटी। सोल ट्रेडर जो अपने बिजनेस में पैसा लगाता है, कैपिटल लगाता है, साथ ही वह बैंक से लोन भी लेता है ताकि वह बिजनेस को अच्छे से चला पाए। पर आगे अगर बिजनेस में कहीं पर कोई लॉस हो जाता है तो वह जो बैंक से लोन लिया होता है वह उसे चुका नहीं पाता है, तो इस केस में उसे अपना बिजनेस भी बेचना पड़ेगा। पर अगर वह लोन ज़्यादा लिया था, उसकी अमाउंट ज़्यादा है और इस बिज़नेस को बेचने से भी वह अमाउंट पूरी नहीं हो पा रही है, उसकी रिकवरी नहीं हो पाती है, तो इस तरह उसे अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेचनी पड़ सकती है, उसे अपना घर भी बेचना पड़ सकता है। Sole Proprietorship बिजनेस की अनलिमिटेड लायबिलिटीज़ होने का एक नुकसान यह भी होता है।
Sole proprietorship business के डिसएडवांटेज का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, सातवां पॉइंट है अनसूटेबल फॉर लार्ज बिजनेसेस। यह जो Sole Proprietorship बिजनेस होता है यह बड़े बिजनेसेस के लिए सूटेबल नहीं होता है, क्योंकि इस Sole Proprietorship बिजनेस में कम capital, unlimited liability, limited credit ability, यह सब डिसएडवांटेजेस इन्वॉल्व होते हैं। तो यह छोटे लेवल पर ही बस किया जा सकता है। यह Sole Proprietorship बिजनेस बड़े बिजनेसेस के लिए नहीं है। अगर किसी बिजनेसमैन को अपना बिजनेस लार्ज स्केल पर करना है, बड़े लेवल पर करना है, तो उसके लिए यह Sole Proprietorship बिजनेस सूटेबल नहीं है। A partnership is a kind of business where a formal agreement between two or more people is made. They agree to be co-owners, distribute responsibilities for running an organization and share the income or losses that the business generates. इसका मतलब यह है कि partnership, या जिसे हिंदी में हम साझेदारी कहते हैं, यह इस तरह का बिजनेस है, इस तरह का व्यवसाय है जहां पर दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच एक फॉर्मल एग्रीमेंट होता है, एक औपचारिक समझौता किया जाता है। अब इस एग्रीमेंट में होता यह है कि वह उस बिजनेस को चलाने और उसके को ओनर्स बनने के लिए एग्री होते हैं, उस पर सहमत होते हैं कि वो उस business organisation को चलाने की जिम्मेदारियों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। यानी जो भी उस बिजनेस के पार्टनर्स होते हैं, दो चार छः लोग जितने भी होते हैं, वह मिलजुल कर उस बिजनेस को चलाते हैं और उसे आगे बढ़ाते हैं और फिर उस बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट या लॉस को आपस में शेयर करते हैं। इस तरह इसमें सारे पार्टनर्स के बीच एक एग्रीमेंट साइन करना होता है जिसे हम partnership deed कहते हैं। सारे पार्टनर्स जो होते हैं वह इस partnership deed के टर्म से एग्री करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग या partnership बिजनेस को शुरू करते हैं। प्रॉफिट और लॉस का एक रेशियो होता है जिसे वे आपस में बांटते हैं। तो इस तरह business organisation की और भी अलग-अलग फॉर्म्स होती हैं जिसके बारे में मैं इससे पहले की वीडियो में बता चुका हूँ। यह partnership उसी का एक पार्ट है। आगे और भी हम अलग-अलग फॉर्म्स के बारे में समझेंगे। तो इस तरह इस partnership बिजनेस को अगर हम शॉर्ट में कहें तो a partnership is a formal arrangement, sorry यहाँ फॉर्मल लिखना भूल गया था इसलिए इसे इस तरह लिखा हूँ, by two or more parties to manage and operate a business and share its profits. Means partnership दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच एक ऐसी व्यवस्था है, एक ऐसा सिस्टम है। तो किस तरह की व्यवस्था है? टू मैनेज एंड ऑपरेट, एक बिजनेस के सारे कामों को सही से मैनेज करने और उसे चलाने की व्यवस्था है, एक सिस्टम होता है, और उससे होने वाले लाभ को, प्रॉफिट को आपस में बांटने का एक एग्रीमेंट है। तो इस तरह जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर, दो या दो से ज़्यादा पार्टीज जब मिलकर इस तरह से बिजनेस को मैनेज करते हैं, चलाते हैं कि आगे जब उससे उन्हें प्रॉफिट होता है तो वो उस प्रॉफिट को अपने डिसाइड किए हुए रेशियो में, जो पहले से वे डिसाइड करते हैं कि अगर प्रॉफिट होगा तो इतना हमें मिलेगा, इतना आपको मिलेगा, तो जिस रेशियो में वे डिसाइड करते हैं उसमें वह उस प्रॉफिट को बांटते हैं। तो इसमें एक पॉइंट यह भी आता है कि अगर उस बिज़नेस से लॉस होता है तब क्या होता है। तो अगर उस बिज़नेस से आगे किसी भी तरह का लॉस होता है तो वो जो पार्टनर्स होते हैं वो उस लॉस को भी आपस में बांटते हैं, उससे वह सहमत होते हैं, उसे बियर करते हैं। तो चाहे उस बिज़नेस से प्रॉफिट हो या लॉस हो, जो भी उस बिज़नेस के, उस partnership बिजनेस के जो पार्टनर्स हैं वह उसे आपस में शेयर करेंगे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि partnership एक ऐसी एसोसिएशन है जो इंडिविजुअली पार्टनर्स कहलाते हैं, कलेक्टिवली उन्हें फर्म कहा जाता है और लीगली हम उसे partnership फर्म के नाम से जानते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको partnership की मीनिंग क्लियर हो गई होगी कि partnership बिजनेस होता कैसे है, किस तरह से यह किया जाता है। अब आइए इसकी एक डेफिनेशन देखते हैं। यह हमारी डेफिनेशन है partnership एक्ट 1932, साझेदारी अधिनियम 1932 के अकॉर्डिंग यह दी गई है। The relation between two or more partners who have agreed to share the profits of a business carried on by all of them, any of them acting for all. मतलब यह हुआ कि जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर किसी भी बिजनेस को शुरू करते हैं और उसमें होने वाले प्रॉफिट को, लाभ को आपस में बांटने के लिए सहमत होते हैं, पहले से ही उसका समझौता करते हैं कि बिजनेस से जो भी प्रॉफिट होगा उसे हम आपस में बांटेंगे। अब या तो सारे पार्टनर्स मिलकर मिलजुल कर उस बिजनेस को रिप्रेजेंट करते हैं या फिर उनमें से कोई एक उन बाकी पार्टनर्स को रिप्रेजेंट कर सकता है। अब जैसे दो तीन पार्टनर्स मिलकर कोई partnership बिजनेस चला रहे हैं, तो अगर किसी कंपनी से उनकी कोई मीटिंग है और अगर उन तीनों में से कोई एक पार्टनर या दो पार्टनर अवेलेबल नहीं है, वो कहीं और हैं, तो वह जो अकेला पार्टनर है, वह जो एक पार्टनर है, वह उनके बिहाफ पर भी उस मीटिंग को अटेंड कर सकता है और अकेले अपने उन दोनों पार्टनर्स के बिहाफ पर वह अकेला कोई भी डिसीज़न ले सकता है। अब वह जो भी डिसीज़न लेगा उसका आगे फ़ायदा होगा या नुकसान होगा तो वह उन तीनों पार्टनर्स के लिए होगा, ना कि उस एक पर्सन के लिए, उस एक पार्टनर के लिए। तो इस तरह से partnership बिजनेस किया जाता है।
दोस्तों, आइए अब आगे जानते हैं features Of partnership के बारे में कि एक partnership बिजनेस के क्या-क्या features होते हैं, इसकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो features में इसका सबसे पहला पॉइंट है एग्रीमेंट। जो पार्टनर्स एक partnership बिजनेस को शुरू करने वाले हैं, सबसे पहले उन सभी पार्टनर्स के बीच एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जो रिटन फॉर्म में होता है और वैलिड होता है, तब जाकर वह partnership बिजनेस स्टार्ट होता है। इसकी दूसरी विशेषता है नंबर ऑफ पार्टनर्स। अब partnership बिजनेस की दूसरी विशेषता तो यह है कि इसमें कम से कम दो व्यक्ति ज़रूर होने चाहिए, तभी वह partnership बिजनेस कहलाएगा। अगर कोई एक अकेला व्यक्ति है तो वह खुद से partnership बिजनेस नहीं कर सकता है, उसके लिए Sole Proprietorship बिजनेस होगा। तो अब कम से कम इस partnership बिजनेस में दो व्यक्ति होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितने हो सकते हैं? दोस्तों, पहले जो कंपनीज एक्ट 1956 था उसमें जो मैक्सिमम नंबर्स जो डिसाइड किए गए थे वह बैंकिंग में 10 और अदर टाइप ऑफ बिजनेस के लिए 20। पर अब कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग मिनिमम 2 और मैक्सिमम 100 पार्टनर्स हो सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक बात का ध्यान दीजिए कि जो इंडियन partnership एक्ट 1932 है इसमें नंबर ऑफ पार्टनर्स के बारे में कहीं पर कुछ नहीं कहा गया है। जो हमारा कंपनीज एक्ट 2013 है उसमें इन नंबर ऑफ पार्टनर्स के बारे में कहा गया है कि मिनिमम 2 और मैक्सिमम 100 हो सकते हैं, कि कम से कम 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 100 हो सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इस नंबर ऑफ पार्टनर्स में 50 रखा गया है कि मैक्सिमम 50 हो सकते हैं। इसका तीसरा पॉइंट है वैलिड बिजनेस। ये जो partnership बिजनेस किया जाता है ये वैध व्यापार करने के लिए किया जाता है, वैलिड बिजनेस इसमें होता है। अवैध व्यापार को करने के लिए जो partnership बिजनेस फॉर्म किया जाएगा, बनाया जाएगा, वह अवैध कहलाएगा, वैलिड नहीं होगा। वैलिड बिजनेसेस में जैसे इंडस्ट्री, ट्रेड, कॉमर्स या डायरेक्ट सर्विसेज जो दी जाती हैं कंज्यूमर्स को, वो तो इसमें एक देश के जो रूल्स हैं, जो लॉ हैं, उनको फॉलो किया जाता है। नेक्स्ट है object is to make profit. Partnership business की एक विशेषता यह भी है कि यह बिजनेस का मुख्य उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव जो इसका होता है वह होता है टू अर्न प्रॉफिट, लाभ कमाना। लाभ कमाना ही इसका मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। अब इसमें कोई किसी कंज्यूमर को गुड्स सेल करे या उन्हें कोई सर्विस दे जिसके बदले में उन्हें पैसे मिलते हैं, ना कि वो किसी तरह की चैरिटी मिलकर कर रहे हैं। अब जैसे कोई पर्सन किसी तरह का बिजनेस कर रहा है, सामान को कस्टमर को सेल कर रहा है और उससे जो पैसा मिल रहा है वह गरीबों में दान कर दे रहा है, तो यह partnership बिजनेस नहीं कहलाएगा। partnership बिजनेस में जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वह होता है प्रॉफिट कमाना।
नेक्स्ट है sharing of profit and loss. तो जब partnership बिजनेस किया जाता है तो उसमें जो भी उन्हें प्रॉफिट होता है, उन पार्टनर्स को जो प्रॉफिट होता है वो पार्टनर्स उसे आपस में बांटते हैं। बिजनेस को शुरू करने से पहले जो एग्रीमेंट प्रिपेयर किया गया है, जिसमें जो रेशियो जिस पार्टनर का डिसाइड किया गया है वो उस रेशियो में प्रॉफिट अर्न करता है। तो इस तरह जब partnership बिजनेस से प्रॉफिट होगा तो वो सारे पार्टनर्स उसे आपस में शेयर करेंगे और अगर कोई लॉस होता है तो उसे भी वो सारे पार्टनर्स मिलकर बियर करेंगे, उससे सहमत होंगे। तो इस तरह के बिजनेस में चाहे प्रॉफिट हो या लॉस, वो सारे पार्टनर्स के बीच इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। नेक्स्ट है नो सेपरेट एंटिटी। एक पार्टनर और वह partnership फर्म जो है ये एक दूसरे से अलग नहीं होते हैं। लॉ या कानून की नज़र में ये दोनों एक दूसरे से अलग ना होकर एक ही हैं। कोई भी फर्म अपने पार्टनर के द्वारा किए गए कॉन्ट्रैक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है। इस तरह इसकी, इस फर्म की कोई लीगल एंटिटी नहीं होती है, कोई लीगल एग्जिस्टेंस नहीं है। ये partnership फर्म अपने पार्टनर्स से अलग नहीं होती है और अगर इनके पार्टनर्स पर कोई केस होता है तो इस partnership फर्म पर भी इसका असर पड़ेगा, वह भी बंद हो सकती है। ऐसा नहीं है कि पार्टनर्स पर केस हो गया है तो इनकी कंपनी जो है, इनकी partnership फर्म जो है वह चलती रहेगी, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसा सिर्फ कंपनी में होता है। नेक्स्ट है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। Partnership बिजनेस में फर्म के लोन को पेमेंट करने के लिए सभी पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। मतलब कि अगर partnership बिजनेस में कोई लोन लिए गए हैं और उसे चुकाने के लिए पार्टनर्स के पास जो असेट्स हैं वह अपर्याप्त हैं, वह उतनी नहीं है कि उनके लोन का वह पेमेंट हो जाए, इस तरह उनका पूरा लोन चुकता नहीं हो पाएगा। तो ये जो पार्टनर्स हैं ये अपनी पर्सनल असेट्स भी इसमें ऐड करके उसका पेमेंट कर सकते हैं। इनकी जो लाइबिलिटी होती है वह अनलिमिटेड है। Partnership बिजनेस का नेक्स्ट और लास्ट फीचर है म्यूचुअल एजेंसी, आपस में एक दूसरे का एजेंट बनना। Partnership फर्म में सारे डिसीजंस तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ही लिए जाते हैं, पर कहीं अगर ज़्यादा पार्टनर्स है और कहीं किसी मीटिंग में जाना है, वहाँ पर कोई बातचीत करनी है, कोई डिसीज़न लेना है, तो वहाँ पर सारे पार्टनर्स ना जाकर सिर्फ एक पार्टनर भी वहाँ पर जा सकता है जिसे हम एजेंट कहेंगे, और वह उन सब के बिहाफ पर वहाँ डिसीज़न ले सकता है, कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर सकता है। इसके लिए सभी को वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब अगर उस कॉन्ट्रैक्ट से आगे उन्हें प्रॉफिट होगा तो वह सभी को उस रेशियो में मिलेगा जो रेशियो उनका पहले से डिसाइड है।
पर अगर कोई लॉस होगा तो उसकी जिम्मेदारी उन सभी पार्टनर्स को उठानी पड़ेगी। यही सारे partnership बिजनेस के features होते हैं। तो दोस्तों, इसकी मीनिंग, डेफिनेशन और features के साथ साथ इसके advantages और इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है, तभी आप इसके बारे में एक अच्छे तरीके से एग्जाम में लिख सकते हैं। एडवांटेज और डिसएडवांटेज को हम मेरिट एंड डीमेरिट के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले जानते हैं इसके advantages के बारे में कि एक partnership बिजनेस के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, इसकी मेरिट क्या-क्या हैं। इसमें हमारा सबसे पहला पॉइंट है ईजी फॉर्मेशन। एक partnership फर्म को शुरू करना बहुत ही आसान है। इसमें इसका रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल होता है। बस सारे पार्टनर्स मिलकर एक डॉक्यूमेंट को साइन करते हैं और उनके बीच एक बस एग्रीमेंट होता है। तो इस तरह एक partnership बिजनेस का यह एडवांटेज है कि इसे आसानी से शुरू किया जा सकता है। इसका दूसरा एडवांटेज है लार्ज रिसोर्सेज। दोस्तों, Sole Proprietorship बिजनेस के बारे में हम जान चुके हैं कि उसमें एक अकेला पर्सन होता है जो बिजनेस की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करता है। तो इस तरह वह ज़्यादा रिसोर्सेज कलेक्ट नहीं कर पाता है। रिसोर्सेज का मतलब वह फंड्स या कैपिटल ज़्यादा इकट्ठा नहीं कर पाता है। पर यहाँ partnership बिजनेस का यह एडवांटेज है कि यहाँ partnership बिजनेस में कई पार्टनर्स एक साथ मिलकर ज़्यादा कैपिटल इकट्ठा कर सकते हैं। इस तरह वो कंट्रीब्यूट करके ज़्यादा फंड्स को जनरेट कर सकते हैं और बाकी के जो भी रिसोर्सेज हैं उनको भी वह अवेलेबल कराते हैं। तो partnership बिजनेस का यह एडवांटेज होता है। इसका तीसरा एडवांटेज है शेयरिंग रिस्क। Partnership बिजनेस का एक फ़ायदा यह भी है कि अगर इस partnership बिजनेस में कोई लॉस होता है तो वह सभी पार्टनर्स को मिलकर डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, यानी इस रिस्क को वे सारे पार्टनर्स आपस में शेयर करते हैं। तो इस तरह जो भी बिजनेस के रिस्क होते हैं वो उतने बड़े नहीं लगते हैं, तो वे पार्टनर्स और ज़्यादा रिस्क ले पाते हैं। और जब ये पार्टनर्स ज़्यादा रिस्क लेते हैं तो प्रॉफिट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। अगर किसी तरह उस partnership बिजनेस में कोई लॉस हो रहा है तो उसका बर्डन भी किसी एक पार्टनर के ऊपर नहीं होता है, सभी पार्टनर्स मिलकर उसे बांटते हैं, उसे शेयर करते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज है कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट स्किल्स। इसे हम एबिलिटीज़ भी कह सकते हैं। Partnership बिजनेस जो किया जाता है उसका एक एडवांटेज यह भी होता है कि एक बिजनेस अपने अलग-अलग पार्टनर्स की नॉलेज, स्किल, एक्सपीरियंस और उनके टैलेंट का एक कॉम्बिनेशन होता है। अलग-अलग जो पार्टनर्स होते हैं उनकी अपनी फील्ड में एक्सपर्टीज़ होती है, उनके पास अपना अलग-अलग एक्सपीरियंस और स्किल होती है जिसे वो एक दूसरे से शेयर करते हैं और सही डिसीज़न ले पाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर किसी partnership बिजनेस में तीन पार्टनर्स हैं तो हो सकता है एक पार्टनर प्रोडक्शन में एक्सपर्ट हो, दूसरा उसके फाइनेंस में एक्सपर्ट हो, तीसरा जो पार्टनर है वह मार्केटिंग में एक्सपर्ट हो। तो इस तरह सबकी अलग-अलग स्किल्स के बेस पर वह सही डिसीज़न ले पाएंगे, वो अपनी-अपनी फील्ड में एक्सपर्ट होंगे तो सारी चीज़ें उन्हें पता होगी, तो उनका बिजनेस भी आगे ग्रो करेगा।
हमारा अगला एडवांटेज है more possibility of growth and expansion. एक partnership बिजनेस में सभी पार्टनर्स के इक्वल राइट्स होते हैं, उनके अधिकार होते हैं। अगर उनके बिजनेस में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आ गई या किसी तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट हो गया उन पार्टनर्स के बीच, तो वो साथ में बैठकर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। डिसीज़न मेकिंग में सभी मिलकर डिसीज़न लेते हैं। इस तरह मिलकर काम करने से उस बिजनेस की ग्रोथ भी तेज़ी से होती है और वह आगे बढ़ता है। ये पार्टनर्स मिलकर बहुत सारे फंड्स भी अरेंज कर सकते हैं। जब इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो फर्म भी एक्सपेंड होगी, उनकी मैनेजमेंट, उसकी ग्रोथ, सारी चीज़ें में हेल्प होती है। अगला पॉइंट है क्लोज सुपरविज़न। सारे पार्टनर्स मिलकर अपने partnership बिजनेस की खुद ही देखरेख करते हैं ताकि वो वेस्टेज को अवॉइड कर सकें, उसे कम कर सकें। पार्टनर का अपने एम्प्लॉयज़ के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट होता है, डायरेक्ट एक्सेस होता है, तो वो डायरेक्टली उनको और काम करने के लिए और ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए इंकरेज कर सकते हैं। इस तरह partnership फर्म का जो मैनेजमेंट होता है वह कंपनी के मुकाबले काफ़ी चीप होता है, सस्ता होता है। यहाँ वो खुद ही सारी चीज़ों को मैनेज कर लेते हैं, उनको कंट्रोल कर लेते हैं, जबकि कंपनी में इन्हीं कामों को करने के लिए अलग-अलग एक्सपर्ट्स होते हैं जिन्हें काफ़ी सैलरी पेड करनी पड़ती है। partnership बिजनेस का नेक्स्ट और लास्ट एडवांटेज है सिक्रेसी, यानी सिक्रेसी मेंटेन करना। यहाँ partnership फर्म में सिक्रेसी मेंटेन रहती है। अपने अकाउंट्स और स्टेटमेंट्स को उन्हें किसी को शो नहीं करना होता है कि उन्हें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस। ऐसा कोई गवर्नमेंट का रूल भी नहीं है। तो इस तरह बाहरी लोगों को एक फर्म की इंफॉर्मेशन और अकाउंट स्टेटमेंट सारी चीज़ों को दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक पार्टनर अपनी इंफॉर्मेशन अपने तक ही रख सकते हैं, पर पब्लिक कंपनी में ऐसा नहीं होता है। वहाँ पर अपने शेयर होल्डर्स को सारी इंफॉर्मेशन एक कंपनी को देनी होती है। तो इस तरह partnership फर्म के जो कंपटीटर होते हैं उनको उस partnership फर्म की एग्जैक्ट पोजीशन का पता नहीं चलता है। तो दोस्तों, यह सारे पॉइंट्स थे partnership बिजनेस करने के क्या एडवांटेज और मेरिट होते हैं, अर्थात इसके क्या-क्या फ़ायदे या लाभ हैं। अब आइए आगे जानते हैं कि एक partnership बिजनेस के डीमेरिट क्या हैं, उनके डिसएडवांटेज क्या होते हैं, मतलब उसके नुकसान क्या-क्या हैं, उसको भी हम इसी तरह एक एक पॉइंट के थ्रू समझेंगे। तो डिसएडवांटेजेस में इसका सबसे पहला पॉइंट है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। partnership फर्म का एक डिसएडवांटेज यह है कि इसमें पार्टनर्स की जो लाइबिलिटी होती है वह अनलिमिटेड होती है, असीमित होती है। जो पार्टनर्स अपने उस partnership फर्म में इन्वेस्टमेंट किए हैं वह बस उसी के लिए लाइबल नहीं है, उनकी जो पर्सनल प्रॉपर्टीज़ हैं वह भी बिजनेस लाइबिलिटीज़ को पूरा करने के लिए ली जा सकती हैं। अगर वो किसी तरह का लोन लिए हैं और उसे चुका नहीं पाते हैं, उनका बिजनेस ठीक तरीके से नहीं चल रहा है, तो बिजनेस से उस लोन की रिकवरी नहीं हो पाएगी। तो इन केसेस में उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी भी जब्त की जा सकती है। अब इसका दूसरा नुकसान यह भी होता है कि ये पार्टनर्स जो होते हैं वो बड़े रिस्क नहीं ले पाते हैं, तो इस तरह बिजनेस की ग्रोथ के बारे में वह सोच ही नहीं पाते हैं।
इसका दूसरा डिसएडवांटेज है lack of public faith. Partnership firm के जो अकाउंट्स और स्टेटमेंट्स होते हैं वह पब्लिक को शो नहीं किए जाते हैं, तो पब्लिक उनसे अनअवेयर होती है, वह जान ही नहीं पाती है कि partnership फर्म की एग्जैक्ट पोजीशन क्या है, उसे प्रॉफिट हो रहा है या नहीं, या फिर वह लॉस में चल रही है। तो इस तरह कई सारे लोग उस partnership फर्म पर भरोसा नहीं कर पाते हैं। इसका अगला डिसएडवांटेज है lack of prompt decision, means delay in decision making. Partnership business के जितने भी डिसीजंस होते हैं वह सारे पार्टनर्स मिलकर एक साथ में लेते हैं, इसीलिए डिसीजन मेकिंग की यह प्रोसेस टाइम कंज्यूमिंग हो जाती है, इसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। लगभग सभी इंपॉर्टेंट डिसीजन सभी पार्टनर्स के साथ मिलकर तय किए जाते हैं। अगर कोई भी पार्टनर बाहर गया है, वह अवेलेबल नहीं है, तो डिसीजन में देरी हो सकती है। तो इस तरह कभी-कभी डिसीजन मेकिंग में काफ़ी डिले हो जाता है। यह इसका एक डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट है डिले इन डेली टास्क। एक partnership फर्म के द्वारा जो डेली वर्क किए जाते हैं, जो अलग-अलग टास्क किए जाते हैं, उसमें भी उन्हें धीरे-धीरे आगे बढ़ना पड़ता है, क्योंकि उस काम के लिए सभी पार्टनर्स रेडी होने चाहिए, उनकी एक्सेप्टेंस ज़रूरी होती है। तो एक दूसरे के बीच किसी तरह के सजेशन लेने में, बातें करने में कभी-कभी जो प्रॉफिट कमाने के मौके आते हैं, जो अपॉर्चुनिटीज़ उन्हें मिलती हैं, वह भी हाथ से निकल जाती हैं, क्योंकि उसके काम में डिले हो जाता है, वह डिले ज़्यादा हो जाता है, काफ़ी देरी हो जाती है। तो इस तरह वह कई सारी चीज़ें मिस कर देते हैं। नेक्स्ट है अनसर्टेनिटी ऑफ एग्जिस्टेंस। Partnership की जो एग्जिस्टेंस होती है, जो अस्तित्व होता है, वह अनिश्चित होता है। किसी एक पार्टनर की डेथ हो जाने पर बाकी के पार्टनर्स के द्वारा उसे रन करना, उसे चलाना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। इस तरह एक partnership फर्म टूट जाती है। तो इस तरह partnership बिजनेस में स्थिरता नहीं होती है जितनी कि एक कंपनी में होती है। Partnership बिजनेस का नेक्स्ट और लास्ट डिसएडवांटेज है कॉन्फ्लिक्ट अमंग पार्टनर्स, मीन्स मतभेदों की संभावना। Partnership फर्म में जब पार्टनर्स की संख्या अधिक होती है, ज़्यादा होती है, तो उस फर्म के मैनेजमेंट में डिफ़िकल्टीज आने लगती हैं, प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं, उसमें बहस होने लगती है, यहाँ तक कि लड़ाई तक हो जाती है, क्योंकि वो जो सभी पार्टनर्स होते हैं वो सभी पार्टनर्स को मिलकर डिसीजन लेना होता है और सभी के वहाँ पर व्यू पॉइंट्स जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, सबके ओपिनियन, सबकी सोच अलग होती है। तो इस तरह इन पार्टनर्स के बीच लड़ाई भी हो जाती है, जिसकी वजह से उनके बिजनेसेस कभी-कभी बंद भी हो जाते हैं। तो ये जो partnership बिजनेस होता है यह ऐसे ही नहीं शुरू हो जाता है कि आपस में एक दूसरे से कह दे कि हाँ हम पार्टनर्स हैं, अब आगे जो भी प्रॉफिट होगा उसे हम आपस में बांट लेंगे। इसमें सारे पार्टनर्स के बीच एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ता है, जिसे हम partnership deed कहते हैं।
इस partnership deed में ही उस बिजनेस के सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे हुए होते हैं जो बिजनेस शुरू किया जा रहा है। इसमें रूल्स, रेगुलेशंस, पॉलिसी, उस पार्टनर्स के क्या-क्या राइट्स हैं और भी बहुत सारी चीज़ें उसमें लिखी होती हैं। और वो सारे पार्टनर्स जो होते हैं वो उसी partnership deed के अकॉर्डिंग ही बिजनेस करते हैं। इसी partnership deed में ही इन सारे पार्टनर्स का रेशियो भी लिखा हुआ होता है कि कितना वे उस बिजनेस के प्रॉफिट या लॉस को आपस में बांटेंगे, शेयर करेंगे। तो इस तरह partnership deed की यह एक छोटी सी डेफिनेशन है। Partnership deed is a written legal document that contains an agreement made between two individuals who have the intention of doing business with each other and share profit and losses. It is also called partnership agreement. इसका मतलब यह हुआ कि partnership deed, जिसे हिंदी में हम साझेदारी संलेख कहते हैं, यह एक कानूनी डॉक्यूमेंट है, दस्तावेज है, जिसमें दो या दो से ज़्यादा व्यक्तियों के बीच एक समझौता होता है, एग्रीमेंट होता है, जो एक दूसरे के साथ बिजनेस करने के लिए, व्यापार करने के लिए और उसमें होने वाले प्रॉफिट या लॉस को आपस में बांटने का इरादा रखते हैं, उससे सहमत होते हैं। तो यही हमारी partnership deed कहलाती है। इसमें partnership बिजनेस को शुरू करने के सारे legal rights, rules, policy, duties लिखी हुई होती हैं, या यूँ कह सकते हैं कि यह एक रिटन समरी होती है। इस partnership deed को हम पार्टनरशिप एग्रीमेंट अर्थात साझेदारी समझौता भी कहते हैं। शॉर्ट में कहें तो it is an agreement between the partners of a firm that outlines the terms and conditions of partnership among the partners. Partnership deed partners के बीच एक एग्रीमेंट होता है, समझौता होता है, जो उन पार्टनर्स के बीच उस partnership फर्म के क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उन्हें डिफाइन करता है। इस तरह partnership deed की ज़रूरत तब पड़ती है जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर किसी partnership बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं, तो इसमें उस बिजनेस और उन पार्टनर्स के सारे बेसिक टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे होते हैं। जैसे कोई न्यू पार्टनर आना चाह रहा है तो उसकी एडमिशन का क्या प्रोसेस है, प्रॉफिट या लॉस का रेशियो क्या है, उन पार्टनर्स की सैलरी क्या है, और अगर उस बिजनेस से, उस partnership फर्म से कोई पार्टनर निकलना चाहे, जाना चाहे तो उसकी एग्जिट की प्रोसेस क्या है। इस तरह इस partnership deed का यह उद्देश्य होता है या इसलिए ये बनाई जाती हैं ताकि बिजनेस के ऑपरेशंस को स्मूथली चलाया जा सके, उस बिजनेस के जो पार्टनर्स हैं उन्हें क्लियर अंडरस्टैंडिंग दी जा सके, उनके रोल्स क्या हैं उनको डिफाइन किया जा सके, ताकि उन पार्टनर्स के बीच कोई विवाद या कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो।
अब आगे जानते हैं इसके contents के बारे में। The partnership deed includes the following contents. Partnership deed में जो भी contents लिखे हुए होते हैं, जो सारी बातें लिखी हुई होती हैं, वो हम यहाँ नीचे एक एक करके समझेंगे। वो सारे पॉइंट्स यहाँ पर नीचे लिखे हुए हैं। इसमें पहला पॉइंट है name of the firm. Partnership deed में एक फर्म का नाम क्या है यह मेंशन करना उसमें बहुत ज़रूरी है। जो पार्टनर्स हैं वो अपनी फर्म का नाम कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन यह नाम किसी रजिस्टर्ड फर्म से मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। तो इस तरह partnership deed में नेम मेंशन होता है। इसमें दूसरा पॉइंट है लोकेशन ऑफ द फर्म. अब उस फर्म के नाम के साथ साथ या उस बिज़नेस का जो भी नाम रखे हुए हैं उसके नाम के साथ साथ वह बिज़नेस किस जगह पर लोकेटेड है उसका पूरा पता वहाँ पर लिखना चाहिए। उसका ऑफिस कहाँ पर है, अगर उसकी कोई ब्रांचेज हैं तो वह ब्रांचेज कहाँ कहाँ पर है, यह सारी चीज़ें उसमें मेंशन होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट है name and address of the partners, means details of the partners. एक फर्म के नाम के साथ साथ partnership deed में सभी पार्टनर्स के नाम, उनके एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, डेसिग्नेशन और बाकी की सारी डिटेल्स भी लिखी होनी चाहिए ताकि ज़रूरत पड़ने पर उनके घर तक जाया जा सके। चौथा पॉइंट है area and nature of the business. इस partnership deed में यह बात भी क्लियर होनी चाहिए कि एक बिजनेस का एरिया क्या होगा, व्यापार जो होगा वह लोकल होगा, नेशनल लेवल पर होगा या फिर इंटरनेशनल किया जाएगा। तो इसका नेचर अर्थात इसकी प्रकृति क्या होगी, किस तरह के प्रोडक्ट्स लोगों को सेल कर रहे हैं, यह सारी चीज़ें उसमें क्लियर लिखी होनी चाहिए। इसका पांचवा पॉइंट है duration of partnership firm. Partnership deed में एक partnership फर्म की ड्यूरेशन भी मेंशन होनी चाहिए कि कितनी अवधि के लिए वह बिजनेस किया जा रहा है, वह लिमिटेड पीरियड के लिए है, कोई स्पेसिफिक पर्पस के लिए, किसी स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के लिए वह किया जा रहा है और वह पूरा होते ही उस बिज़नेस को बंद किया जाएगा, या फिर अनलिमिटेड पीरियड के लिए हमेशा के लिए उस बिज़नेस को करने की सोचे हैं तो उसके उद्देश्य क्या है, वह कितने साल के लिए, कितने महीने के लिए वह बिज़नेस किया जाएगा, यह ज़रूर उसमें मेंशन किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है capital employed by the partners. Partnership deed में यह भी क्लियर लिखा होना चाहिए कि उस फर्म की जो टोटल कैपिटल है वह टोटल कैपिटल कितनी है और उसके जो पार्टनर्स हैं वह पार्टनर्स उसमें कितना कंट्रीब्यूट किए हैं, उनका योगदान कितना है, कितनी कैपिटल उसमें इन्वेस्ट की गई है, वो पार्टनर्स उस कैपिटल को कैश के फॉर्म में कंट्रीब्यूट किए हैं या वह असेट्स की फॉर्म में है, इस तरह वह किस तरह की कैपिटल है, क्या क्या उसमें इन्वेस्टमेंट हैं, वह सारी चीज़ें उसमें डिटेल में लिखी होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है ratio of profit and loss, means sharing of profit and loss.
एक partnership फर्म के प्रॉफिट या उसके लॉस में उनके पार्टनर्स का रेशियो कितना होगा, यह भी उस partnership deed में लिखा होना चाहिए कि किस रेशियो में वो पार्टनर्स प्रॉफिट या लॉस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। या जो रेशियो है यह सभी पार्टनर्स में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किए जा सकते हैं, बांटे जा सकते हैं, या फिर जो जितना कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है, इन्वेस्टमेंट जो जितना किया है उस रेशियो में भी बांटे जा सकते हैं, या फिर वह कुछ भी रेशियो डिसाइड करके बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अगला पॉइंट है हमारा rights and duties of the partners. Partnership firm में पार्टनर्स की क्या-क्या ड्यूटीज़ होंगी, डे टू डे वर्क में उनका क्राइटेरिया क्या होगा, यह सारी चीज़ें भी उसमें मेंशन होनी चाहिए। हालांकि एक पार्टनर को उस फर्म के मैनेजमेंट और उसके संचालन में हिस्सा लेने का अधिकार होता है, उसका राइट होता है, लेकिन फर्म की सुविधा के अनुसार उनके अधिकारों को लिमिटेड भी रखा जा सकता है। इसलिए partnership deed में उनके अधिकारों की सीमा और उस पर कंट्रोल रखने की विधि, मेथड को भी एक्सप्लेन करना चाहिए, ताकि फ्यूचर में उन्हें कोई दिक्कत ना हो, उनमें कोई आपसी मतभेद ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है partners commission and salary. Partners उस partnership फर्म से अपनी कितनी सैलरी लेंगे, उनके कमीशन क्या और कैसे होंगे, इन सब की डिटेल्स भी इसमें मेंशन होनी चाहिए। यह सैलरी और कमीशन जो दिया जाएगा वह किस बेसिस पर दिया जाएगा, क्योंकि हो सकता है सभी पार्टनर्स उस फर्म को समान रूप से टाइम नहीं दे सकते हों, तो यह पहले से ही तय कर लेना अच्छा होगा कि किसका कितना रोल और कैपेबिलिटी होगी, उसी के हिसाब से उन्हें सैलरी और कमीशन पे किया जाएगा। नेक्स्ट है withdrawals by partners means drawings. किसी पर्सनल ज़रूरत के लिए एक पार्टनर उस फर्म से, उस बिजनेस से कितना पैसा निकाल सकता है, उसकी ड्राइंग की लिमिट क्या होगी। ड्राइंग्स का मतलब होता है जब बिजनेस करने वाला कोई पर्सन अपने पर्सनल यूज़ के लिए बिजनेस से पैसा निकालता है, तो इस तरह वह कितना पैसा निकाल सकता है यह ज़रूर उसमें मेंशन होना चाहिए, क्योंकि इससे फर्म की फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ने का डर रहता है। नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। अगर पार्टनर्स के द्वारा निकाले गए ड्राइंग्स पर जो उन्होंने फर्म से पर्सनल यूज़ के लिए पैसा निकाला है, तो उस ड्राइंग्स पर अगर कोई इंटरेस्ट लेना है तो इस partnership deed में उस इंटरेस्ट का रेट भी लिखा होना चाहिए। तो इस तरह ज़रूरत पड़ने पर बिजनेस से पैसा निकाल सकते हैं, बाद में उसे इंटरेस्ट के साथ पे करते हैं। तो अगर उस ड्राइंग्स पर, उस निकाले गए पैसे पर कोई इंटरेस्ट लेना है तो उसमें भी वह ज़रूर मेंशन होना चाहिए। नेक्स्ट है allocation of work among partners. Partners में काम को कैसे बांटा जाएगा, कौन व्यक्ति व्यापार में कितना समय देगा, कितना वह काम करेगा, काम के दौरान उनकी ड्यूटीज़ क्या होंगी, और उनका पालन ना करने पर जो पार्टनर्स दोषी होंगे उन पर क्या कार्रवाई की जा सकती है। इन सब बातों का भी जिक्र उस समझौते या उस partnership deed में ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट है violation of the rules of partnership. अगर कोई पार्टनर या साझेदार इस partnership deed का, इस समझौते का उल्लंघन करता है तो क्या जो दूसरे पार्टनर्स हैं वह आपस में मिलकर उसके खिलाफ कोई लीगल एक्शन ले सकते हैं या नहीं, यह भी इस partnership deed में मेंशन होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है admission, death and retirement of partners. इस partnership deed में वो नियम या शर्तें भी क्लियर लिखी होनी चाहिए जिसके अंतर्गत किसी नए साझेदार को उस फर्म में प्रवेश दिया जा सकता है। इसके अलावा किन परिस्थितियों में साझेदार रिटायर होंगे और इन रिटायर होने वाले पार्टनर्स या साझेदार को दी जाने वाली अमाउंट की कैलकुलेशन मेथड और उनके पेमेंट मेथड क्या होगा, यह भी उस partnership deed में लिखा होना चाहिए। पर अगर किसी वजह से किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उसकी अमाउंट का जो पेमेंट जो करना है वह एक मुश्त एक साथ किया जाएगा या उसे किश्तों में इंस्टॉलमेंट में पे किया जाएगा, और उस पर इंटरेस्ट देने का भी कोई सिस्टम होगा या फिर नहीं। और भी इसके अलावा बहुत सारी बातें होती हैं जो इस partnership deed में लिखी हुई होती हैं एक पार्टनर के एडमिशन, डेथ और उसके रिटायरमेंट्स को लेकर। partnership deed का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, इसका लास्ट कंटेंट है procedure of dissolution of a firm. अगर पार्टनर किसी भी वजह से partnership फर्म को बंद करना चाहते हैं तो उसका क्या प्रोसीजर होगा, यह सब भी उस partnership deed में मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। इसी के अकॉर्डिंग उसका डिसोल्यूशन होगा या वह partnership बंद की जाएगी। तो इस तरह दोस्तों ये सारे contents जो होते हैं यह partnership deed के अंदर लिखे जाते हैं। तो अब एक partnership deed की इम्पोर्टेंस क्या है इसको हम एक एक करके समझते हैं। इसमें सबसे पहला पॉइंट है partnership deed helps partners to define the terms of their relationship. Means यह जो partnership deed होती है या पार्टनर्स को उनके partnership फर्म के रिलेशन को बताता है, उसकी क्या शर्तें हैं, कैसे उन पार्टनर्स को बिजनेस करना है, यह सब इस partnership deed के थ्रू ही पता चलता है और इसी के अकॉर्डिंग वह partnership बिजनेस किया जाता है, इसी को फॉलो किया जाता है। इसका दूसरा पॉइंट है इट या partnership deed को रिप्रेजेंट कर रहा है तो it mentions the role of each individual partner. Partnership business जो किया जाता है और इसमें जो partnership deed बनाई जाती है, इसमें हर एक इंडिविजुअल पार्टनर के रोल क्या-क्या हैं, इन्हें क्या काम करना है, किस तरह से बिजनेस की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करना है, यह सारी बातें मेंशन की रहती हैं, पहले से ही लिखी रहती हैं।
नेक्स्ट है, it regulates the nature of business and liabilities, rights and duties of all partners. यह partnership deed एक बिजनेस का नेचर क्या है, किस तरह से उसे चलाना है, उसके जो पार्टनर्स हैं उनके दायित्व, अधिकार और उनकी ड्यूटीज़, उनके कर्तव्य क्या-क्या हैं, इन सारी चीज़ों को यह partnership deed नियंत्रित करती है, उसे रेगुलेट करती है, जिसे वो फॉलो करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, it contains the remuneration that is to be paid to partners, thereby avoiding and dispute और कंफ्यूजन। इस partnership deed में वह सैलरी भी शामिल होती है जो उस partnership फर्म के जो अलग-अलग पार्टनर्स हैं उन्हें दी जानी है या पे करनी है, जिससे किसी तरह के विवाद या भ्रम मीन्स कंफ्यूजन से बचा जा सकता है। तो इसलिए भी partnership deed बनाना ज़रूरी है ताकि सारी चीज़ें पहले से क्लियर रहें, किसी को कोई डाउट ना रहे कि किसे कितनी सैलरी मिलेगी, तो आगे किसी भी तरह की बहस या कोई विवाद नहीं होता है। नेक्स्ट है, in the case of dispute amongst the partners it will be settled as per the terms of the partnership deed. अगर partnership फर्म में जो partnership बिजनेस किया जा रहा है उसमें किसी तरह का कोई डिस्प्यूट हो जाए, कोई विवाद शुरू हो जाए उनके अलग-अलग पार्टनर्स के बीच, तो इस सिचुएशन में partnership deed जो होती है इसमें कुछ शर्तें लिखी हुई होती हैं, कुछ टर्म्स लिखे हुए होते हैं पहले से, जिसके अकॉर्डिंग उसे सेटल करते हैं या उस विवाद को सुलझाते हैं। तो इसलिए भी partnership deed की इम्पोर्टेंस होती है। नेक्स्ट है, there will be no confusion between the partners regarding the profit and loss sharing ratio amongst them. Partnership deed बनाने का एक फ़ायदा यह भी है या इसकी एक इम्पोर्टेंस यह भी होती है कि इससे पार्टनर्स के बीच प्रॉफिट या लॉस को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं रहती है कि अगर बिजनेस में प्रॉफिट होगा तो वह किस तरह उन्हें डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो यह जो प्रॉफिट एंड लॉस का जो शेयरिंग रेशियो होता है, चाहे उस बिजनेस में प्रॉफिट हो या लॉस, उस partnership deed में यह पहले से ही लिखा हुआ होता है, जिससे उन अलग-अलग पार्टनर्स के बीच किसी तरह की कोई कंफ्यूजन नहीं रहती है कि अगर बिजनेस में प्रॉफिट होगा तो उन्हें किस रेशियो में मिलेगा। Partnership deed की इम्पोर्टेंस का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, it ensures smooth functioning of the firm as the terms and liabilities between partners are in a written form. या partnership deed partnership फर्म के जो अलग-अलग काम होते हैं उन सारे कामों को अच्छे तरीके से स्मूथली चलाने में मदद करती है, उसकी हेल्प करती है। क्योंकि पार्टनर्स के बीच सारे जो टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, जो उनकी शर्तें होती हैं, जो उनकी देनदारियां हैं, वह सारी इस partnership deed में रिटन फॉर्म में लिखी हुई होती हैं, जब सारी चीज़ें पहले से लिखी रहती हैं तो उस बिजनेस को चलाने में काफ़ी आसानी हो जाती है, वह स्मूथली रन करता है। तो इस तरह दोस्तों यह जो partnership deed होती है इसकी बहुत ही इम्पोर्टेंस है एक partnership फर्म के लिए। जो भी partnership बिजनेस किया जा रहा है उसमें यह partnership deed के बेसिस पर ही सारे कामों को किया जाता है। इससे एक बिजनेस को काफ़ी हेल्प मिलती है।
Accounting seekho. तो उम्मीद करता
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम समझेंगे Joint Stock Company के बारे में, जिसे हम कंपनी के नाम से भी जानते हैं। Sole Proprietorship और partnership बिजनेस के बारे में जान चुके हैं। तो Sole Proprietorship बिजनेस का एक डिसएडवांटेज यह था कि वह जो सोल प्रोप्राइटर था वह अकेला व्यक्ति होता था और उसी को सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ती थीं, तो वह अपना बिजनेस बड़े स्केल पर नहीं कर पाता था। इस कमी को पूरा करने के लिए partnership फर्म का एक रूप सामने आया कि अकेला व्यक्ति सारी चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकता है, तो इस partnership में दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर उस काम को करने लगे। पर इस partnership में भी कुछ कमियां थीं, कुछ इसकी लिमिट्स थी कि मिनिमम दो पर्सन हो सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सौ लोग हो सकते हैं। तो इसको और ज़्यादा ब्रॉड लेवल पर करना काफ़ी मुश्किल था। और इसके साथ ही साथ पार्टनर्स की जो लाइबिलिटीज़ होती थी वह अनलिमिटेड थी। अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ का मतलब अगर वो किसी तरह के लोन को पे नहीं कर पाते हैं, उनकी जो अलग-अलग लाइबिलिटीज़ हैं उनको वो पूरा नहीं कर पाते हैं, तो उनकी जो पर्सनल असेट्स हैं, जो पर्सनल प्रॉपर्टीज़ हैं, वह भी उनके बिजनेस के लिए यूज़ की जा सकती हैं। तो मनोवैज्ञानिक दृष्टि से यह किसी भी पार्टनर को सही नहीं लगता था। तो इस तरह ऐसे संगठन की खोज की गई जिसमें Sole Proprietorship और partnership फर्म की कठिनाइयाँ या इसके डिसएडवांटेज जो होते हैं वो सब ना हो। तो इस तरह बिजनेस की एक नई फॉर्म का जन्म हुआ जिसे हम कंपनी कहते हैं। इसका पूरा नाम Joint Stock Company है, पर यह कंपनी के नाम से ही ज़्यादा पॉपुलर है। इसमें बहुत सारे मेंबर्स होते हैं और सारे मेंबर्स की जो लाइबिलिटी होती है, जो दायित्व होता है, वह सीमित होता है, लिमिटेड होता है। इस तरह इस कंपनी में बहुत सारे लोग मिलकर बिजनेस को करने के लिए आगे आते हैं। इस कंपनी की लॉ की नज़र में एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, इसकी एक अलग पहचान होती है जो कि एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है। यह कंपनी लार्ज स्केल पर बिजनेसेस को करने के लिए सूटेबल होती है जहां बहुत ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। इस तरह अभी मैंने आपको बताया कि इस कंपनी में मेंबर्स की संख्या ज़्यादा होती है और ज़्यादा मेंबर्स होने से बड़ी मात्रा में कैपिटल को इकट्ठा करना भी पॉसिबल हो पाता है। इस तरह इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन निकलकर सामने आती है। A company is an association of person formed for carrying out business activities and has a legal status independent of its members. जब बहुत सारे लोग मिलकर एक साथ कोई एक ऑर्गेनाइजेशन बनाकर काम करते हैं तो वह एक कंपनी कहलाती है जिसका लीगल स्टेटस होता है, जो अपने डॉक्यूमेंट के थ्रू रजिस्टर्ड होती है। इस कंपनी की एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, खुद की एक पहचान होती है, आइडेंटिटी होती है। लॉ की नज़र में वह एक आर्टिफिशियल पर्सन बन जाती है जिसके पास अपने खुद का नाम, उसकी कॉमन सील या सिग्नेचर होती है।
तो इस तरह हम यह कह सकते हैं कि Sole Proprietorship बिजनेसेस के लिए रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी नहीं होता है। partnership फर्म के लिए यह रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है, वह चाहे तो इसे करा सकते हैं, पर एक कंपनी के लिए रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी होता है, अनिवार्य होता है, इसे रजिस्ट्रेशन कराना ही पड़ता है। इस तरह आगे है, When a group of persons divide the capital of a company into transferable shares, a joint stock company is formed. जब लोगों का समूह या ग्रुप ऑफ पर्सन्स एक कंपनी की कैपिटल को बांट देते हैं, किसमें? एक ट्रांसफरेबल शेयर्स में, मीन्स अलग-अलग शेयर्स में इन्हें बांट दिया जाता है जिसे खरीदा और बेचा जा सकता है। साथ ही इस शेयर को किसी दूसरे को ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है, तब Joint Stock Company बनती है। तो इस तरह एक कंपनी की कैपिटल के अलग-अलग हिस्से हो जाते हैं और एक हिस्से को, एक पार्ट को हम शेयर कहते हैं। जो इस एक शेयर को खरीदता है वह उस कंपनी का शेयर होल्डर कहलाता है। इस तरह जितने भी अलग-अलग शेयर होल्डर्स होते हैं वह आपस में मिलकर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को इलेक्ट कर सकते हैं, उनका चुनाव कर सकते हैं। अब ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं? तो ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कुछ लोगों की एक टीम होती है जो उस कंपनी के ऑपरेशंस को मेंटेन करते हैं, उसे चलाते हैं। अब आगे इसकी एक डेफिनेशन देखते हैं। A joint stock company is an artificial person, invisible, intangible and existing only in the eyes of law. यह डेफिनेशन दी गई है चीफ जस्टिस मार्शल के द्वारा। इसका मतलब यह है कि एक Joint Stock Company या जिसे हम कंपनी के नाम से भी जानते हैं, तो यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है जो अदृश्य है, जिसे हम देख नहीं सकते हैं, इनटेंजिबल है, जिसे हम टच भी नहीं कर सकते हैं, और यह कंपनी कानून की नज़र में विद्यमान है, एग्जिस्ट करती है। तो इस तरह आप इसकी डेफिनेशन लिख सकते हैं। अब आइए आगे जानते हैं features of joint stock company और company. The main features of joint stock company are as follows. तो Joint Stock Company के जो जो मेन features हैं उसको हम यहाँ आगे नीचे लिखे हुए हैं, इनको एक एक करके समझेंगे। इसे हम कैरेक्टरिस्टिक्स में भी लिख सकते हैं। अगर क्वेश्चन आता है कि characteristics of a company, characteristics of a joint stock company, तो भी हम इन्हीं सारे पॉइंट्स को लिखेंगे। तो इसमें इसका सबसे पहला फीचर है artificial person created by law. Company कानून के द्वारा बनाई गई एक आर्टिफिशियल पर्सन है जिसका एक नाम और कॉमन सील होती है, एक सार्वमुद्रा होती है या यूँ कहें सिग्नेचर होती है।
जो एक पर्सन की ही तरह अपने नाम से किसी चीज़ को परचेज और सेल कर सकती है। इस तरह यह कंपनी उस कॉमन सील को, मोहर को लगाकर कोई भी काम कर सकती है। बस इस कंपनी में फीलिंग और इमोशंस नहीं होते हैं। तो इस तरह इस कंपनी का निर्माण विधान के द्वारा ही किया जा सकता है, यानी यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होता है जो लॉ के द्वारा ही, एक कानून के द्वारा इसे बनाया जाता है। इसका दूसरा फीचर है सेपरेट लीगल एंटिटी। इस Joint Stock Company की खुद की एक अपनी लीगल एंटिटी होती है, मतलब खुद की अपनी एक पहचान होती है जो किसी भी असेट्स को खरीद और बेच सकती है। एक कंपनी की जो एग्जिस्टेंस होती है, जो उसका अस्तित्व होता है, वह उसके शेयर होल्डर्स, उसके डायरेक्टर्स, प्रमोटर्स, इन सबसे अलग होता है और यह एक इंडिपेंडेंट होती है। मतलब एक कंपनी के शेयर होल्डर्स या किसी मेंबर की डेथ हो जाने से उस कंपनी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उस कंपनी पर कोई असर नहीं पड़ता है, वह कंपनी चलती रहती है, क्योंकि कंपनी की जो आइडेंटिटी होती है वह अलग होती है। Sole Proprietorship और partnership में ऐसा नहीं होता है, उसमें उनके बिजनेस की आइडेंटिटी अलग नहीं होती है, वो सेपरेट नहीं होती है। तो यह कंपनी की ही एक विशेषता है जिसमें एक कंपनी की अलग पहचान होती है, उसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। अगला फीचर है यूज़ ऑफ कॉमन सील। तो अब हमें यह पता चल गया है कि यह जो Joint Stock Company होती है यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है, पर अपने मेंबर्स की तरह यह जो कंपनी है यह खुद से अपनी सिग्नेचर या हस्ताक्षर नहीं कर सकती है। तो इस तरह इस कंपनी की जो एग्जिस्टेंस है, उसके जो अस्तित्व है, उसको शो करने के लिए, उसको दिखाने के लिए एक कॉमन सील उस पर लगाया जाता है, एक मोहर लगाई जाती है, जिससे यह पता चलता है कि वह जो डिसीज़न लिया गया है वह कंपनी की तरफ से लिया गया है। तो इस तरह कंपनी के जो भी डे टू डे फंक्शंस होते हैं, जो डेली के जो काम होते हैं, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ही मैनेज करते हैं और इन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा लिए गए सभी डिसीजंस को कंपनी की कॉमन सील के साथ ऑथराइज्ड किया जाना चाहिए, जिसमें कंपनी के नाम और ऑथराइज्ड पर्सन के सिग्नेचर हैं। तो इस तरह एक कंपनी में कॉमन सील का यूज़ किया जाता है। इसका नेक्स्ट फीचर है number of members. Indian Companies Act 2013 में प्रोविजंस डिफाइन किए गए हैं कि पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी में कितने मेंबर्स होने चाहिए। तो पब्लिक कंपनी में कम से कम सात मेंबर्स होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितने होने चाहिए इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। वह कंपनी सात से ज़्यादा कितने भी मेंबर्स को बना सकती है। मेंबर्स के जो नंबर्स हैं, जो सदस्यों की संख्या है, उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है, कोई रोक नहीं है, वह कितने भी हो सकते हैं। पर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए मिनिमम दो मेंबर्स और मैक्सिमम पचास मेंबर्स अलाउड हैं। इसकी अगली विशेषता है लिमिटेड लायबिलिटी।
Joint stock company में कंपनी के जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनकी जो लाइबिलिटी होती है वह लिमिटेड होती है, सीमित होती है। मतलब कि उनका जो भी दायित्व है वह उनके परचेज किए गए शेयर्स तक ही सीमित होता है। किसी भी सिचुएशन में उन्हें शेयर की बकाया अमाउंट से ज़्यादा अमाउंट पे करने को नहीं कहा जा सकता है। वह कंपनी उनकी पर्सनल असेट्स को पे करने के लिए नहीं कह सकती है। तो इस तरह एक कंपनी की जो लाइबिलिटी होती है वह लिमिटेड होती है, सीमित ही होती है। इसका नेक्स्ट और लास्ट फीचर है transfer of shares freely, means transferable shares. Company के जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो बिना किसी से कंसल्ट किए अगर वे चाहें तो अपने शेयर्स किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस प्राइवेट कंपनी पर शेयर्स को ट्रांसफ़र करने पर रोक है। तो इस तरह इस पब्लिक कंपनी के जो शेयर्स होते हैं वो ट्रांसफरेबल होते हैं, वह दूसरों को ट्रांसफ़र किया जा सकता है।
समझेंगे।
Advantages and disadvantages of company. एक कंपनी के क्या क्या फ़ायदे होते हैं और उसके क्या क्या नुकसान होते हैं। तो सबसे पहले इसके advantages के बारे में जानते हैं कि एक कंपनी के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसमें इसका सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला एडवांटेज है लिमिटेड लाइबिलिटी। एक कंपनी का सबसे पहला तो फ़ायदा यह है कि इस कंपनी के जो शेयर होल्डर्स होते हैं, जो उसके शेयर को परचेज़ किए रहते हैं, उनकी लाइबिलिटी जो होती है वह लिमिटेड होती है, सीमित होती है। वह जितने शेयर परचेज़ किए हैं, अगर कंपनी को किसी सिचुएशन में लॉस होता है तो वह बस उतनी ही वैल्यू को पे करेंगे, ना कि उससे ज़्यादा, जैसा कि Sole Proprietorship और partnership बिजनेस में होता था कि लॉस होने पर या लोन पे ना करने की सिचुएशन में उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी भी उसमें चली जाती थी, पर कंपनी का आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी पर कोई राइट नहीं है। इसका दूसरा एडवांटेज है लार्ज कैपिटल। एक कंपनी ज़्यादा कैपिटल इकट्ठा कर सकती है as compare to sole trader या partnership बिजनेस से, क्योंकि अगर बिजनेस बड़े लेवल पर करना है तो इसके लिए ज़्यादा कैपिटल, ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत पड़ती है, जो कंपनी में इसे कलेक्ट करना काफ़ी आसान है। एक कंपनी अपने शेयर्स को इशू करके ज़्यादा कैपिटल इकट्ठा कर सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है स्कोप फॉर एक्सपेंशन। कंपनी में शेयर होल्डर्स के मैक्सिमम नंबर्स की कोई लिमिट नहीं है। वह कंपनी जितने चाहे उतने शेयर्स को इशू कर सकती है, जितने चाहे उसके शेयर होल्डर्स बन सकते हैं, उसमें जुड़ सकते हैं। तो इस तरह कंपनी को एक्सपेंड करना, उसे बढ़ाना काफ़ी आसान हो जाता है। एक कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर इशू कर सकती है और अपने आप को एक्सपेंड कर सकती है, बढ़ा सकती है। अगला पॉइंट है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। अगर एक कंपनी के शेयर होल्डर्स कंपनी की ग्रोथ या और किसी वजह से वह खुश नहीं है, वह उसका हिस्सा नहीं रहना चाहते हैं, तो वह जो शेयर उसके पास है वह जब चाहे किसी और को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसे बेच भी सकते हैं। तो इस तरह कंपनी को इसके दो फायदे हो सकते हैं। एक तो कंपनी को उनका पैसा वापस नहीं करना पड़ता है और दूसरा शेयर होल्डर्स को उनकी ज़रूरत के समय कैपिटल या उनका पैसा वापस मिल जाता है।
इसका नेक्स्ट पॉइंट है क्वालिफाइड एम्प्लॉयज़ एंड एक्सपर्ट्स। एक कंपनी के पास बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं। यह कंपनी उन लोगों को रोज़गार देती है जो अपनी फील्ड में, अपने एरिया में एक्सपर्ट होते हैं। इस कंपनी में अलग-अलग एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती है जिसके अपने अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं। हर अलग-अलग डिपार्टमेंट के अंडर एक एक्सपर्ट होता है जिसे हेड ऑफ डिपार्टमेंट के नाम से जानते हैं, जिसके पास हर एक छोटी बड़ी चीज़ों के बारे में नॉलेज होती है। तो इस तरह एक कंपनी योग्य और अनुभवी कर्मचारियों को, विशेषज्ञों को अपॉइंट कर सकती है, उनकी नियुक्ति ज़्यादा सैलरी देकर आसानी से कर सकती है, जबकि बाकी के बिजनेसेस में ऐसा करना थोड़ा मुश्किल होता है। नेक्स्ट है प्रोफेशनल मैनेजमेंट। कंपनी का एक एडवांटेज यह भी है कि कंपनी के पास ज़्यादा रिसोर्सेज और पैसा होता है, जिससे वह आसानी से एक्सपर्ट्स को हायर कर सकते हैं। साथ ही इस कंपनी के डायरेक्शन ऐसे डायरेक्टर्स के हाथों में दिया जाता है जो प्रोफेशनल होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, और इन डायरेक्टर्स को शेयर होल्डर्स ही इलेक्ट करते हैं, उनका चुनाव करते हैं। ये डायरेक्टर्स वेल एक्सपीरियंस्ड पर्सन होते हैं जो इस कंपनी का मैनेजमेंट प्रोफेशनल तरीके से करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है परपेचुअल एग्जिस्टेंस। एक कंपनी की अपने सदस्यों से, अपने मेंबर्स से अलग लीगल एंटिटी होती है, इसीलिए किसी भी सदस्य की, किसी भी मेंबर की डेथ हो जाने से उसकी इंसॉल्वेंसी, रिटायरमेंट कंपनी की एग्जिस्टेंस को अफेक्ट नहीं करते हैं। इससे कंपनी बंद नहीं होती है, वो एग्जिस्टेंस में रहती है, वो चलती रहती है। इस कंपनी को कानून की प्रक्रिया के ज़रिए ही ख़त्म किया जा सकता है। नेक्स्ट है प्रमोशन ऑफ मास प्रोडक्शन। एक कंपनी में ज़्यादा कैपिटल होने की वजह से बड़ी मात्रा में प्रोडक्शन करना भी आसान हो जाता है, जिससे बहुत से लोगों को रोज़गार भी मिलता है। वह प्रोडक्शन जो होता है वह अच्छा और सस्ता भी होता है। इसके साथ ही सरकार की इनकम भी इनके टैक्सेस को पे करने से बढ़ती है और ज़्यादा प्रॉफिट होने से कंपनी का विस्तार भी होता है या और बढ़ती है। नेक्स्ट पॉइंट है promotion of sustainability and savings. Company का एक एडवांटेज तो यह भी है कि कंपनी में सस्टेनेबिलिटी होती है, स्थिरता होती है, मतलब कि इस कंपनी के जल्दी बंद होने की पॉसिबिलिटी नहीं होती है। इससे लोगों की सेविंग यानी बचत की भावना बढ़ती है, उन्हें विश्वास होता है कि कंपनी लंबे समय तक चलती रहेगी और वो अपने पैसे की आसानी से बचत कर पाते हैं। नेक्स्ट और लास्ट इसका एडवांटेज है मोर पब्लिक ट्रस्ट। एक कंपनी पर लोगों का विश्वास ज़्यादा होता है क्योंकि कंपनी के अकाउंट्स और स्टेटमेंट्स लोगों के सामने आते रहते हैं, जिससे पब्लिक को उस कंपनी की हर एक्टिविटीज़ के बारे में सही जानकारी मिलती रहती है। इससे कंपनी में जनता का ट्रस्ट यानी विश्वास बढ़ता है। इसके साथ ही एक कंपनी हर कदम कदम पर सरकार के रूल्स रेगुलेशंस को भी फॉलो करती रहती है, तो इसलिए भी लोग उस कंपनी में ट्रस्ट करते हैं। तो इस तरह एक कंपनी में इतनी सारी क्वालिटीज़ होती हैं, इतने सारे इसके फ़ायदे होते हैं, जिससे कि आज इनकी संख्या बढ़ती जा रही है।
अब आगे जानते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में कि इसके नुकसान क्या-क्या होते हैं। इसमें इसका सबसे पहला पॉइंट है डिफ़िकल्ट इंफॉर्मेशन। एक कंपनी का डिसएडवांटेज यह है कि कंपनी को शुरू करते वक्त बहुत सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ रिक्वायर होती हैं जब उसका रजिस्ट्रेशन कराया जाता है। वह किस तरह की कंपनी होगी, कितने पर्सन्स होंगे, उसके प्रमोटर्स कौन होंगे। प्रमोटर्स मीन जिसके माइंड में कंपनी स्टार्ट करने का आइडिया आया है, तो उसके फंक्शंस क्या-क्या होंगे, कंपनी की कैपिटल कितनी होगी, वह कहाँ से कलेक्ट की जाएगी। इसके अलावा बहुत सारे खर्चे भी शामिल होते हैं। तो इस तरह कैपिटल का ज़्यादातर हिस्सा तो इसके फॉर्मेशन में ही चला जाता है। मीन्स इसका जो लीगल प्रोसीजर होता है वह काफ़ी लेंदी और एक्सपेंसिव भी होता है। नेक्स्ट है फ्रॉड बाय प्रमोटर्स। कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं, जो कंपनी के इम्पोर्टेंट कामों को करते हैं, इन्वेस्टिगेशन करके, प्लानिंग करके, सारी चीज़ों को जो मैनेज करते हैं, तो ये प्रमोटर्स चाहे तो कंपनी का फॉर्मेशन करके पब्लिक के साथ फ्रॉड कर सकते हैं, क्योंकि लोगों का इन पर ट्रस्ट होता है, तो ये खर्चों को बढ़ा चढ़ाकर उसमें गड़बड़ी करके लोगों को दिखा सकते हैं और असेट्स की सेल और परचेज पर वो कमीशन ले सकते हैं। तो इस तरह प्रमोटर्स के द्वारा फ्रॉड किए जाने की पॉसिबिलिटी इसमें होती है। नेक्स्ट है लैक ऑफ प्राइवेसी और सीक्रेसी। कंपनी के डिसएडवांटेज में एक पॉइंट यह भी है कि Sole Proprietorship और partnership बिजनेस के कंपैरिजन में एक कंपनी में सीक्रेसी बहुत कम रहती है, क्योंकि कंपनी का जो मैनेजमेंट होता है वह कई लोगों के हाथ में होता है। सारी चीज़ें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में ही डिस्कस की जाती हैं, तो बिजनेस के जो सीक्रेट्स हैं इनको मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल होता है। साथ ही ये कंपनी को लोगों के सामने अपने अकाउंट्स और स्टेटमेंट्स को भी शो करने होते हैं, तो यहाँ पर सीक्रेसी या प्राइवेसी मेंटेन नहीं रह पाती है, इसकी कमी होती है। नेक्स्ट है delay in decision making. Decision लेने में यानी निर्णय लेने में देरी होना। दोस्तों, Sole Proprietorship या partnership बिजनेस में तुरंत किसी भी तरह के डिसीजन लिए जा सकते हैं, लेकिन कंपनी की decision making process time consuming होती है, इसमें वक्त लगता है, क्योंकि जब भी किसी तरह के डिसीजन लेने की ज़रूरत पड़ती है तो जनरल मीटिंग को अरेंज करना पड़ता है, सभी लोगों को इकट्ठा करना पड़ता है। इसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और कुछ शेयर होल्डर्स भी इकट्ठा होते हैं। अब अगर किसी तरह की कोई अपॉर्चुनिटीज़ आई है तो वहाँ पर क्विक डिसीज़न लेना है, तो यहाँ पर अचानक किसी मीटिंग को अरेंज कर पाना और जल्दी डिसीज़न ले पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से एक कंपनी कई अपॉर्चुनिटीज़ को खो देती है, उन्हें मिस कर देती है। एक कंपनी के डिसएडवांटेजेस का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है।
Defects of democratic system. दोस्तों, कंपनीज एक्ट में एक शेयर होल्डर्स के राइट्स दिए हुए होते हैं, पर ज़्यादातर ये शेयर होल्डर्स उनका इस्तेमाल ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये जो शेयर होल्डर्स होते हैं जो कंपनी के शेयर परचेज़ किए हुए हैं वो उन प्रोविज़न से अनजान होते हैं कि उस कंपनी में उनका क्या राइट है, क्या अधिकार है। कंपनी एक कंपनी बस उन्हें जो डिविडेंड देती है, जो लाभांश उन्हें मिलता है, वो बस उसी में अपने आप को संतुष्ट कर लेते हैं। अपने अधिकारों का प्रयोग करने के लिए कंपनी की जो एनुअल मीटिंग रखी जाती है, जो एनुअल मीटिंग होती है, उसमें वो शेयर होल्डर भाग नहीं लेते हैं, पार्टिसिपेट ही नहीं करते हैं। कुछ गिने चुने ही शेयर होल्डर्स होते हैं, वही उस मीटिंग में भाग लेते हैं, पर उनकी कोई सुनवाई ही नहीं होती है क्योंकि वो बहुत कम होते हैं, तो उनकी बातों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं मिल पाती है। मैनेजमेंट के जो लोग होते हैं वो अपने हिसाब से उस कंपनी को चलाते हैं। तो इस तरह इस कंपनी का यह डिसएडवांटेज होता है।